प्रदेश में जो टिकेट को लेकर कुरसी चली वो आपने नहीं देखा प्रदान मंत्री भी कह रहे हैं कि 2047 में हम अभिकास का काम करेंगे कैसे होगा तो प्रदान मंत्री ने फिर खा कि हम 400 पार दे दीजिए हम सब कुछ ठीक कर लेंगे प्रदान मंत्री रहेंगे और जो मर्जियों करते रहेंगे फिर सारा अधिकार बोलनी कि आज अरविंद केज्रिवाल जी शीटिंग सीम को जेल बेज दिया एक अप्रूवर के बयान पे जिसका कोई आधार निथा जिसका कोई बेस निथा जिसको यह खुद किंग पिन कहते तो पूरा देश यह देख रहा है कि किस तरह से ऑपोजीशन के आवाज को क्रस करने की कोशिश कर रहे हैं उतनी ही मजबूती से जनता के खिलाफ लर रही है मैं जैए एक बात बता देजै कि आपरे कैसे लेता है जो जनिता के बीत जाते होंगे अपने कारेकरताओं के बीत आपके बीत जाते बहु चारीा किस विए उसी को समझनय अचारियों मैं आपकी पार्टी जैसा लगली वी अपनी चिथ्थी में झिक्र कर रहे हैं कि क्याम आदमी पार्टी वो पार्टी थी जो कॉंग्रेस पार्टी के भिष्टाचार को गिना कर सत्ता तक पहुची ये बड़ा मुद्दा था बकाइदा आपको याद होगा ऐसे ही पेपर अर्वन केजिवाल उठाते तो और कहते थे इसमें सब कुछ दर्ज है इसमें हुआ आज आप उनके साथ मिल चुके हैं कॉंग्रेस पार्टी की नेता विरोत कर रहे हैं और यह जता रहे क्या हम आदमी पैटसत गडवन्दन नहीं होना चाहिए आपके कारे करता जो है वो इस बात की नाराज की नहीं दिखा रहे है या आप जब जनता के बीच जाते हैं आप हम वोट मांगने तो अपने गडवन्दन को कैसे जस्टिफाई करते हैं कैसे उस पार्टी के साथ आने को आप जस्टिफाई कर पाते हैं जिसको लेकर आपने एक बड़ा मोर्चा खुला था जब ये बात आपके जनतांतिक अधिकार को चिनने की हो जाए तो जनता कह रही है कि इस तरह के तनासा सरकार को हटाना है देश को बचाना है समिधान को बचाना है तो लोग बड़ी लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार है तो इस बड़ी लड़ाई को लड़ने के लिए और सभी जनता जो इस देश के सम्मीधान को जनतंतर को प्यार करता है, आपने बिल्कुल ठीक हामें, तो जनता के बीच में जा रहा हूं, जनता तो छोड़ दीजे, भारती जनता पार्टी के कार्ज करता कहता है, कि हमारे बच्चों को बच्छी सिक्षा मिल रही थी, हमारे हमारे घर के लोग अच्छा इलाइज मिल रहा था, मोदी जी कोई बेहतर मोडल लेके आते, क्या वो इतने बड़े नेता नहीं है, कि वो इतनी बड़ी भूमी का में रह सकते थे, सब को साथ लाने का मतलब क्या, यानि अर्विन के जिवाल उस लाइक नहीं अभी, सब को सा दो चरन के चुनाव महां सब को मिलका आना परेगा, लेकि जए बात स्रमिधान के हो जाएगी, तो आपको भी आना परेगा रिपता जी, ताकि आपको TV चैनल पे बोलते हुए, आपको सरकार से डर लगने लगे, तो समने जी लड़ाए और मजबूती से लड़नी है, जितन आप अगर पैमी कर रहे हैं, तो मैं आपको याद दिला दूँ, आप वक्त की बात कर रहे हैं, मैं उसी वक्त पर आपको ले चलो कुछ वक्त पहले, एमर्जेंसी का जो दौर मिल्डिया ने भी देखा सर, उतना वैसा दौर तो नहीं है, कि रात में लाइट बन कर दें और आज तक सुबह प्रोग्राम ना दिखा पाए, या मैं बैठ कर आप से चर्चा नहीं कर पाऊ, या सौ से ज़्यादा नेता जेल में हूँ, वो दौर नहीं है, सर, दौर अभी वो नहीं है, आप उसी पार्टी के साथ हैं, जिसने एमर्जेंसी का दौर ना देखना पड़े इसलिए आप उसी पार्टी के साथ हैं, जिसने एमर्जेंसी का दौर लाया, जिसे काला ध्यायक आ जाता है, सर, वही दौर जो लेकर आया, आप उसके साथ हैं, इस ज़र से कि वो काला ध्यायक तौर नहीं है, आप लंबी बात कर रहे हैं, हम यह कह रहे हैं कि आज जो पार रोलेक्ट एक्ट लेकाए था इसे पीएमेले बना दिया जहाँ बेहली नहीं आहे नहीं नहीं हो सकता इस निल्यए पर्फिर भिठिश्मेश चा श चारीय तिस былоойsk 타 तो नजेश रवस्ती जी जिस तरह अभी कॉंग्रस में ये सरक टावल किस्थिप बनी हुए इसके पीछ आप इसको जिम्मेदार देखते हैं देखिए संजीव जाजी कह रहे हैं कि दिल्ली में लोगतंतर बचाना है पंजाब में नहीं बचाना है तो दिल्ली में हमने कर लिया पंजाब में हम अलग लग लड़ेंगे यह एंडी गड़वंदन की वहां एक दूसरे को चोर कह रहे हैं खुले आम चोर कह रहे हैं आप प पंजाब में लोगतंत्र नहीं बचाना तो ये देश की बात कहां से कर रहे हैं पहली बात तो इंडिये एलाइंज दिल्ली की तीन और चाल सीटों के अलावा कहां पर है अगर कहीं कोई मुझे बता दे तो जरूरू मैं अपने ग्यान में अभी विर्दी करूगा पहली बात दूसरी बात संजीव जी आपने अमरिजनसी नहीं देखी होगी मैंने देखी है प्रधान मंत्री को जितनी गालियां दी जाती ना उसका एक परसंट तो बहुत दूर की बात है सोचने तक पर पाबंदी थी किसी घर में अगर इंद्रा नाम की बेटी भी होती थी थी ना त कि अरविंदर सिंग लवली सामने आके क्यों बोले आपको मालूम नहीं है कि जिस शीला दीक्षित जी का 15 साल जी नोंने दिली में मुख्यमंत्री रही उसकी जो तस्वीर लगाकर के टैंपो में आटो में जो आपके खिलाफ किया गया था उसमें आपको खुद सोचना चा करूंगा सब को सामने आ जाएगा यह सब कुछ है सोशल मीडिया पर आज भी एवलेबल है सब को मालूम यह आप ही जानते हैं और सबसे वड़ी बात है कि यह ऊपर के ऊपर से आया है आप मैं बता दूं कनिया कुमार जी को हरिशंकर जी ने भी का और जैराम रमेश ने का इस देश सबसे लोक प्रिय नेता कनिया कुमार है कहां से फैसला आया इसको जानना चैसे देश से विदेश से आया मुझे नहीं वालूम यह किसका दबाव ठाग कॉंग्रेस के किलाव किया क्या नहीं कर दूं कि उसको उसके लिए वोट मांगने जाएं गया उसके लिए व सवापत करने वाली आमादमी पार्टी है तीन सीटें दे करकर कब वहार करके आमादमी पार्टी का कोई कारीकर जो कारेकरटा रोज कहते हैं किसके लिए वोट माँगें हम यह बताओ कर दिखशी को अब यह समझ में पर यहां समझ में आरा है तो बोल नहीं रहा ऊपको मालुम है कि इस तब गद्वेश का आप देश में लोगतंत्र खत्रे में आप राज़ास्तान में अशोग करते हैं केरल में करते हैं पश्चे मंगाल में मंता बिनर जी तक आपको तक अमबानी अढानी नजर नहीं आता आपको इस जन्ता को बैव कुप बनाते आप आपको खुद को मालूम है कि आप बेवकुप बना रहें ये मुद्दा नहीं है देश में प्प्ता जी देखिए अर्पिता जी अवस्ती जी जो है राजितिक विश्रेशक के रूप में आपर बैठे हुए हैं उन्हें पेक्षा ये की जाती है कि वो सही को सही कहें गरत को गरत कहें एक पार्टी विश्येश के साथ ना हो जाया करें यह उनमें हमेश्चा से कमी रहती है कि मैं पुराना इनका मेरा संबन्द है एक राश्मितिक विश्रेशक को तो आपके जड़ा इन सब चीजों से दूर रखे ना इन से दूर रखे सर उनकी अपनी टिपड़ी है सर अवाज करा दीजिए अब सावन बढ़ा देजीगा थोड़ा से ठीक है बोलिया अपनी अगनी मेरी बात यह है कि इन्हों ने जो कहा अवस्ती जी ने अब अजिल सी के दोर की बात किया है अब उस समय की बात उसमें बड़े अगरिशिज्स हो चुके हैं बड़ी किताबें लिखी जा चुकी है चाहता तो तो उसमें पर चार्चा निकरेंगे अब प्रश्चा कर लेते हैं अब जबाब सुनीजे पिराव अमर्जेंसी में अमर्जेंसी में यहीं लोग थे आरेश्यस और हिंदू महासभा के लोग ते जिन लोगों ने इस देश का महावल खराब करके देश के बढ़वारा करने के लिए दूसरी विदेशी ताथ को से हाथ ब सक्षाके लगाई अब उनेवी सरकार को सवग्यानिक से चुनीजी सरकार को आड़ाने की कोशिछी जिए जिसके लिए अमर्जेंसी लिए अकुस थे कर सकते हैं नहीं कर रहा हूं आप क्या कर सकते हैं आप किया सकते हैं अप उसे जस्टिफाइए बेबस किया उन्होंने इमेजिन से लगाने का तो सर आप पर व्यारूद कर सकते हैं कि आप भी बेबस कर रहे हैं आज लोगतन के अथ्किया आप के इसाफ से अगर हो रही है तो कहीं आप तो बेबस नहीं कर रहे हैं आप इनसे बात कीजिए ना आज का मंदें से निले की देश के अंदर मुंदें से पहले अपर नुदें कर देंगे किस्कों पावंदे सरा यहां बैट कर प्रिधान मंच्री की चार मिंदा कर देंगे किसमें आपको रोका आप इतनी गड़्स है अपके अंदर क्या आप चैनल के अंदर ऊपर आकर इतनी बाते कह जा रहे हैं सर यह तो आप आपको इतना धंकाया डराया जा रहे हैं तो आपको इतनी बाते रहे हैं